आज में जेपूर आया हूँ और यहां पर एक कर्शी संस्ता से मेरा संपर्ग हुआ है तो किसान भाइयों के लिए पूछते हैं क्या जानकारी मेंती है आपर है करो नंष्कार सर में एचेश मीवची और मेरा नाम राजीश कुमारें हूँ अ अगरेट यहां बेटिए न्यॉत्ट शार आपका क्या नाम है ई ने ते परसुला मेराशा परीट है और हमारी कमपनी अपरगती किसानum Bioplantic Private Limited है और आप किसानों को क्या क्या सेवा देते हैं जर कर्शी संबंदित जी मैं आपको ये बढ़ता हम हूं कि हमारी इसलस्ता है वो टोटल फूट प्लांट्स वेजिटेबल प्लांट्स में कुच अपुक आइटम और timber plant का काम करती है जो किसान लोगं के लिए कई सारी इसमें सुविदय होती है जैसे हम किसानों को पोधा हमगवाएं तो उसके लिए आप कमपनी की कैसे हो रहेगी ज़र हाँ देखो हम बता ले हमारी जो प्रगति किसान पायो फ्लांटे प्राव निप्रिट है यह संस्तक क्या है कि आलो और इंडिया सप्लाई रिटी है जिसमें पहले चीज़ लिए होती है कि किसानों को उन लोग जहां भी होगा पुला आलो और इंडिया में जिसे राजस्तान में हुआ गुजाद में हुआ पंजाब हुआ हुआ हर्याना हुआ सबी जगे हम लोग फ्री डिगर देते हैं दूसरी चीज किसानों के लिए क्या है अगर जैसे मालो कि अब प्लांट लगाने के बार भी अगर कोई प्लांट थ्राब होता है तो वो प्लांट हम उनको रिवन टाइब का रिपलेश्मेंट देते है अगर कोई किसान भाई आपके कंपने से फेड मंगवाए तो केसे प्लांट है हाँ उसके लिए इसा है हमारे पास कंपने की तीन तो वेवसेट है जो पहली वेवसेट है www.pargatikisang.com दूसरी वेवसेट बहुत है जिसका नाम है www.pargatikisang.com और एक वेवसेट है www.pargatikisang.in ये तीन वेवसेट के दौरा भी है और अगर किसान भाई चाहे तो अपने मुबाईल के अंदर प्रगति किसान के नाम से एक एव है उसको भी डाउनलोड कर सकते है जो हमारी समस्ता का लोगो लगावा है उस लोगों के अगार पर आपको उसमें एक एव आउनलोड बले आएगा तो उस एव से किसान को उसमें कौन सा प्लांट चीए उसमें सारी जानकारी है उसमें ये भी है कि आपको कब लगना चीए केसे लगेगा कितना उसकी आमदनी है यह सारी जानकारी उसके अंदर हवियर बगरती है दूसरी चीज हमारे यहां से टोल फ्री जो नंबर है हमारी सेवा में वो जो नंबर है लाइनलाइन का उस पे आप कभी भी चोई सिंटे गोल कर सकते हैं प्लांट के लिए है नहीं कि प्लांट देने के लिए अगर और कोई भी समझ्या हो मानगों बायोब के लिए या जैसे और्लिनिक फटलैजर के लिए तो उसकी भी हम सलाव अगरा देते हैं वो हमारी फ्री सेवा है कहीं भी आल ओर इंडिया से को भी किसान भाई हमसे संपरक कर सकता है सर अगर हैसान अमरूत के कटिकरे तो उसके बारी कुछ जहनगारी देजिए अमरूत में यसा है सब अमरूत कर से क МУं आती है अम्रूद में अम्रूद लखनरी 49 गोलते, L49 गो आता है, थाइप पिंग आ रहे है अजकल, थाइप सेबन आता है, और ललीट करके आता है, तो कही सारी गराटे हैं, लेकिन मैं आपको आज सरदार लखनरी बाया बताता हूँ, यह जो प्लांट होते हैं, यह आती है, और अब जो L49 गोसे मैं बता रहा हूँ, यह क्या है काशक कि यह ग्राप्टिंग हो रहाते हैं, तो ग्राप्टिंग की जल्दी फ्रूटिंग आती है, यह क्या अधिक साखा यूथ होते हैं, लावदार में भी अधिक फलंग वाले बते हैं, तो यह mostly क्या है कि एक फसलें क्या है, उनको लगाने में ज्यादा टाइम जाता है, ज्यादा एक्सप्रेंस जाता है, अब यह जो बागवानी है, इसमें एक टाइम अभी लगा दी फसल तो उसको प्रच्छी से तीस हाग तक देखने की जूट नहीं है, तो यह अमूद जो है क्या है कि इसकी जाता है, और इसकी नुट पाधूं जो है, इस्टार्टिंग में पच्छी से तीस किलो से सुरुआ होती है, जब यह जैसे की गोधिन साल में बढ़ा हो जाता है, तो असी से निग्ब किलो तक इसकी बशन की मात्रा हो जाती है, बाकी इसका भी बाग का रख रखाव है, ब जल्ले बन जाते हैं, और नया उसना फिलाव होता है, और नया फिलाव पूरने की कारण क्या है, कि इन में नई फूपंद होती है, और फसल अच्छी आती है, बाकी सावदा निए अगर रखनी हो, जिसे मालो आपको प्लांट लेना है, तो फर्स्ट टाइम में आपने प्ल पोदे मगाने हैं, तो आप पोदों को जगद दिन रखे नहीं, उसमें आठ से दस्ट लिन के अंदर ही पोदे लगा लेगा है, दूसरी चीज क्या है, जैसे मालो की उसके अंदर हमारी सूदेय तो है, जैसे हम लोग तो जो परकतिक इसान संस्ता है, उसकी सुविधा यह ह है कि हम एक से दो बरस तक टेकनिकल सर्विस लेते हैं, आप